नमस्कार दोस्तों, मैं दिवाशु गुलेरिया Gyanematics पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे RPF SI का जनरल अवेयरनेस पोर्शन। ठीक है, जनरल अवेयरनेस और जिसे आप कहते हो जीके। ठीक है, जीके से टोटल क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में 50 और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 5 jan 2019 यानी कि 5 जनवरी 2019 को क्या सवाल पूछे गए थे जीके पोर्शन से। सभी शिफ्ट्स के क्वेश्चन इसमें रहेंगे 5 जनवरी के। जितने भी मेरे पास सभी क्वेश्चन तो नहीं हैं, जितने भी क्वेश्चन मेरे पास हैं मैं आपको वो सब आंसर्स के साथ बता दूंगा ताकि आप खुद ही एग्ज़ाम एनालिसिस कर सकें कि कहाँ से क्वेश्चन जो हैं वो पूछे जा रहे हैं। अगर आपकी जो एग्ज़ाम है वो 11 या फिर 13 को शेड्यूल्ड है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन आपको आने के चांसेस ज़्यादा हैं। ठीक है, तो वो आप पढ़ सकते हो। तो सबसे पहले तो Gyanematics को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो I would suggest कि आप पहले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए, मोरओवर बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी RPF सेक्शन में मैं वीडियोस पोस्ट करता हूँ वो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। ठीक है, तो सबसे पहले मैं एक एनालिसिस बता देता हूँ कि किस पैटर्न में आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। स्टैटिक जीके की बात करें तो 15 से 20 क्वेश्चन जो हैं वो आपके स्टैटिक जीके से आ रहे हैं। साइंस जो है वो सबसे ज़्यादा पूछी जा रही है, 15 से 20 क्वेश्चन साइंस के आ रहे हैं। पॉलिटी की बात करें तो साइंस के बाद पॉलिटी पूछी जा रही है, पॉलिटी से आपके पास क्वेश्चन जो हैं वो आ रहे हैं 6 से 8। और ज्योग्राफी की बात करें तो 6-7 क्वेश्चन ज्योग्राफी से भी आ रहे हैं। वैसे बेसिकली पॉलिटी और ज्योग्राफी कंबाइंड आपसे 12 से 15 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। हिस्ट्री से थोड़े कम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हिस्ट्री से तकरीबन 3-4 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और चलिए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास chairman of 15th finance commission. ठीक है, आपसे पूछा गया है कि 15वीं फाइनेंस कमीशन का चेयरमैन कौन है। ठीक है, तो वो हैं NK Singh. ठीक है, नंद किशोर सिंह। नेक्स्ट है आपसे पूछा गया कि Lothal is located in, Lothal is basically related to Indus valley civilization. जो आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसका लोथल एक पार्ट है और आपसे पूछी गई है लोथल की लोकेशन, तो लोथल की लोकेशन है गुजरात। ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास x ray was invented by, तो एक्सरे की इन्वेंशन पूछी है तो इन्वेंशन से क्वेश्चन पूछा गया है, इंडस वैली सिविलाइजेशन से क्वेश्चन पूछा गया है। एक्सरे की बात करें तो एक्सरे का आंसर है WG Roentgen. ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास NDC का चेयरमैन पूछा गया है, तो चेयरमैन जो हैं, जो भी ये कमेटीज़ हैं, जो नीति आयोग है जैसे, वो कमीशंस हैं, उनके चेयरमैन जो हैं वो पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो आपको चेयरमैन जो हैं वो लर्न करने हैं अगर आपका एग्ज़ाम जो है वो आ रहा है नज़दीक। तो NDC है नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, तो इसके चेयरमैन हैं मोंटेक सिंह आलूवालिया।
नेक्स्ट है आपके पास आर्टिकल 280 is related to, तो आर्टिकल 280 जो है वो बेसिकली फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड है और आर्टिकल्स जो हैं वो पूछे जा रहे हैं कमीशंस के, ठीक है। या फिर प्रेसिडेंट हो गया आपका, आपके पास प्रेसिडेंट से सवाल पूछे जा रहे हैं, फिर आपका जो नीति आयोग है उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, और कॉन्स्टिट्यूशन के मेन पार्ट हैं जैसे सिटीजनशिप है उससे भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है आपके पास फुल फॉर्म ऑफ ITTF, ठीक है। तो ITTF is basically international table tennis federation, ठीक है। तो ये बेसिकली एक इंटरनेशनल बॉडी है टेबल टेनिस की, ठीक है। जो भी मेन जो ग्लोबल बॉडी है, जो सबसे ऊंची जो एक फेडरेशन है वो है ITTF, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म पूछी गई थी। नेक्स्ट है आपके पास question, the goal of doubling the income of farmers by which year, ठीक है। आपसे पूछा गया है कि जो फार्मर्स हैं, हमारे किसान हैं, उनकी आय जो है वो डबल करने का गोल जो सरकार ने रखा है वो किस साल तक रखा है, तो वो रखा है 2022 तक, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास कामासूत्रा जो इंडियन बुक है उसके लेखक कौन है, ठीक है। Who wrote the book Kamasutra? तो कामासूत्रा जो है वो basically it is written by Vatsyayana, ठीक है। वत्स्यानंद जो हैं उन्होंने ये किताब लिखी है। नेक्स्ट है आपके पास घूमर डांस फॉर्म जो है ये किस राज्य से बिलोंग रखता है, ठीक है, किस राज्य का डांस है या किस स्टेट से ये बिलोंग रखता है। तो घूमर आपने लास्ट ईयर पद्मावत मूवी भी देखी होगी, राजस्थान से बेसिकली ये डांस फॉर्म रिलेटेड है, इसीलिए ये क्वेश्चन RPF में भी पूछा गया। नेक्स्ट है आपके पास chairman of policy commission. Policy commission is basically nothing else but NITI Aayog, ठीक है। पॉलिसी कमीशन नीति आयोग को ही इंग्लिश में कहा जाता है और इसके चेयरमैन होते हैं आपके PM, ठीक है, प्रधानमंत्री जो होते हैं वो नीति आयोग के चेयरमैन होते हैं। इस समय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो इसके चेयरमैन हैं। वाइस चेयरमैन अगर आपसे पूछा जाए तो वाइस चेयरमैन हैं राजीव कुमार। CEO की बात करें तो वो हैं अमिताभ कांत, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास Hornbill festival associated with which state, ठीक है। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है वो किस राज्य से संबंध रखता है? हॉर्नबिल त्यौहार जो है वो बेसिकली नागालैंड का त्यौहार है। नेक्स्ट है आपके पास, देखिए अब यहाँ पे फेस्टिवल्स जो हैं वो पूछे जा रहे हैं, ठीक है। आपको ट्राइबल फेस्टिवल्स जो हैं वो पता होने चाहिए और जो इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं जैसे बिहू हो गया, वैसे वैसे आपको जैसे ओनम हो गया, वो फेस्टिवल्स आपको पता होने चाहिए कि कौन सी स्टेट से बिलोंग रखते हैं। नेक्स्ट है आपके पास सिमिलर सा क्वेश्चन है, ये आपका शायद डिफरेंट शिफ्ट में पूछा गया था। Finance commission in our constitution is referenced in, ठीक है, किस फाइनेंस कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में उसका जिक्र कौन से आर्टिकल में किया गया है, तो आर्टिकल 280, जैसे पिछली स्लाइड में क्वेश्चन था।
नेक्स्ट है आपके पास which is international institution of tennis, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन जो था वो टेबल टेनिस से रिलेटेड था और इस दूसरी शिफ्ट में इन्होंने टेनिस से रिलेटेड इंस्टीट्यूशन पूछी है इंटरनेशनल, ठीक है, तो वो होती है ITF। ITF is International Tennis Federation. Next है आपके पास ट्रांस साइबेरियन रेलवे लाइन, ठीक है। देखिए रेलवेज़ का एग्ज़ाम है तो रेलवे जो वर्ल्ड की जो लॉन्गेस्ट ट्रैक्स हैं वो आपको पता होने चाहिए, जो हाईएस्ट ब्रिजेज़ हैं या फिर लॉन्गेस्ट ब्रिजेज़ हैं, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आपको पता होने चाहिए। तो ट्रांस साइबेरियन जो है वो एक लॉन्गेस्ट रेलवे ट्रैक है और ये बेसिकली रशिया में है, ठीक है, और ये कनेक्ट करता है मॉस्को को व्लादिवोस्तोक से, ठीक है। ये दोनों ही प्लेसेस रशिया के हैं। नेक्स्ट है आपके पास केदार जाधव से क्वेश्चन पूछा गया था, केदार जाधव किस खेल से संबंध रखते हैं, ठीक है। तो ये जो गेम और स्पोर्ट खेलते हैं वो है क्रिकेट, ठीक है। अगर आप क्रिकेट लवर हैं तो आपको ये क्वेश्चन डेफिनेटली आता होगा। नेक्स्ट है आपसे क्वेश्चन पूछा गया ग्रीनलैंड आइलैंड का, ठीक है। ग्रीनलैंड आइलैंड जो है वो किस कॉन्टिनेंट में आता है, तो ये आता है नॉर्थ अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है टी प्रोडक्टिव एरिया। देखिए आपसे क्वेश्चन एक पूछा गया था टी प्रोडक्शन से रिलेटेड। अगर आपसे वर्ल्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर पूछा है तो वो होगा चाइना, और इंडिया की बात करें तो असम जो है वो इंडिया में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टी का। नेक्स्ट है आपके पास highest rainfall in the world पूछा गया है कि किस प्लेस में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, सालाना वर्षा होती है, ठीक है। तो वो होती है मौसिन राम, मेघालय में, मौसिन राम। नेक्स्ट is ये स्लोगन जय जवान जय किसान किसने दिया है, ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। तो हमारे जो सेकंड प्राइम मिनिस्टर थे, जो दूसरे प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री, उन्होंने ये स्लोगन दिया था, ठीक है। Next is ordinance making power vests with, ठीक है, जो ऑर्डिनेंस बनाने की ताकत होती है वो किसके पास होती है, तो वो होती है हमारे प्रेसिडेंट के पास, राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट is जहाज़ महल, ठीक है, आपको मॉन्यूमेंट्स जो हैं, जो आपकी इमारतें हैं हिस्टोरिक, उनके प्लेसेस जो हैं, उनकी लोकेशन जो है वो पता होनी चाहिए। आपसे क्वेश्चन जो हैं मॉन्यूमेंट्स के पूछे जा रहे हैं। तो जहाज़ महल की बात करें तो it is basically in Mohali, Delhi. Next is founder of Chishti dynasty. Chishti dynasty का आपसे फाउंडर पूछा गया है। फाउंडर आप एक लिस्ट बनाइए जिसमें सभी जो डायनेस्टीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक की डायनेस्टीज़ हैं, सल्तनत हैं, उनके फाउंडर कौन है वो लिखे हों उन पे और आप रिवाइज़ कर सको, ठीक है। तो चिश्ती डायनेस्टी की बात करें तो वो है Moinuddin Chishti. Next is Dandi March आपसे पूछा गया है कि जो फर्स्ट फेज़ था वो स्टार्ट कब हुआ था, तो वो it was started in 1930। अगर डेट की बात करें, डेट पूछी गई हो तो 12 मार्च से 6 अप्रैल तक ये डांडी मार्च का फर्स्ट फेज़ जो है वो चला था।
Next is mass of earth. Mass of earth एक फैक्चुअल क्वेश्चन आपसे पूछा था। मास ऑफ अर्थ की बात करें तो it is 5.072 into 10⁻²۷ kilogram, ठीक है, ये आपका मास ऑफ अर्थ है। नेक्स्ट है oxalic acid is found in, ठीक है, ऑक्सैलिक एसिड आपको साइंस से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और उसमें जो एसिड होते हैं इंपॉर्टेंट एसिड, जैसे ऑक्सैलिक एसिड हो गया, फिर आपके टार्टरिक एसिड हो गया, वो किन किन में पाए जाते हैं, ठीक है, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो ऑक्सैलिक एसिड की बात करें तो वो होता है टोमेटो में, ठीक है, टमाटर में। नेक्स्ट पूछा गया है यूएस ओपन का 2018 विनर कौन है, ठीक है, आपसे पूछा गया है महिलाओं की श्रेणी में जो सिंगल टाइटल यूएस ओपन का जीता है वो किसने जीता है, तो जापान की नाओमी ओसाका ने यूएस ओपन 2018 का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट है वीरभद्रा टेम्पल, ठीक है, वीरभद्रा टेम्पल जो है वो बेसिकली कहाँ है ये पूछा गया है, तो ये आपका लिपाक्षी आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, लिपाक्षी टेम्पल से भी इस वीरभद्रा टेम्पल को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, आपसे पूछा गया है कि राज्यसभा का टेन्योर कितना होता है, तो राज्यसभा का बेसिकली टेन्योर रहता है 6 साल। नेक्स्ट है आपसे पूछा गया क्वेश्चन डार्क कॉन्टिनेंट, कौन सा कॉन्टिनेंट जो है जिसे हम कहते हैं डार्क कॉन्टिनेंट, वो है अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी के साथ वीडियो ख़त्म होती है। अगर मुझे और क्वेश्चन मिलते हैं इस शिफ्ट्स के जो इस वीडियो में नहीं बताए गए हैं तो मैं एक इसका सेकंड पार्ट जल्द अपलोड कर दूंगा। तो I hope you like the content of this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। Thank you, God bless you all.